नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil engineering support. दोस्तों लाइव लोकेशन से ही मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं। दोस्तों यहां पे देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, स्लैब कास्टिंग की पूरी तैयारी हो गई है, छत ढलाने वाली है। दोस्तों यही सही समय है जब आप स्टील बार जो फिर इन्फोर्समेंट हम लोग प्रोवाइड करवाते हैं उसके डिटेल जानने की। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जो हम लोग slab में Bent Up Bar देते हैं दोस्तों उसका लेंथ कितना होता है। अगर आप सही लेंथ जान गए तो पहली बात है कि आपका घर मजबूत हो जाएगा और दूसरी बात है कि आपका पैसा भी बच जाएगा दोस्तों, चूँकि एक्स्ट्रा लेंथ देने से हम लोगों को कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला। चलिए एक एक करके पूरी जानकारी मैं आपको देता हूं और उसके बाद कुछ और बात करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है house construction point of view से। दोस्तों हमें पहले कन्फ्यूजन रहता है कि हम Bent Up Bar कहाँ से स्टार्ट करें। देखिए यहाँ इस तरह से ये एक हमारा बीम हो गया, ठीक है, ये एक हमारा बीम हो गया, यहाँ पे एक बीम आप देख रहे हैं। तो ये बीम से बीम की दूरी आपको कैलकुलेट कर लेनी है, उसी के हिसाब से दोस्तों जो है वो हम Bent Up Bar का लेंथ निकाल सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए Bent Up Bar जो है वो स्टार्ट हुआ है। तो अब दिक्कत आती है कहाँ से स्टार्ट करें, यहाँ से, यहाँ से या यहाँ से, कहाँ से हम स्टार्ट करें बेंटअप देना। crank bar जो रहते हैं, ये देखिए यहाँ पे Cranked bar है, इसको क्रैंक किया गया है। इसकी एंगल दोस्तों 45 डिग्री होती है। बहुत ही घटिया काम हुआ यहाँ पे, 45 डिग्री कहीं से भी आपको ये नहीं लग रहा है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो भी मिस्त्री रहते हैं वो जो है वो काम तो करते हैं और आपका घर जो है वो बना ही देते हैं, लेकिन कुछ टेक्निकल अगर उसमें नॉलेज आप उनको दे देंगे तो बहुत अच्छे से आपका घर बना देंगे दोस्तों। ये चीज़ मैं कहना चाह रहा हूँ। ये 45 डिग्री होना चाहिए और इसका लेंथ जो है वो 0.42 डी होना चाहिए। ये सब हम लोग बाद में बात करेंगे, अभी जान लेते हैं कि इसका लेंथ कितना रखना है। पहले लेंथ बता देता हूँ और उसके बाद हम लोग और चीज़ जानेंगे। चलिए लेंथ देखने के लिए पहले मैं नाप ही देता हूँ और उसके बाद इसका फॉर्मूला होता है, बहुत सिंपल फॉर्मूला आप लोगों के लिए लाया हूँ। और हमेशा घर बनवाते समय थंब रूल पकड़ करके चलिए दोस्तों, बहुत भारी भरकम जो है वो किताबी नॉलेज रखने की ज़रूरत नहीं है। आ, मैं तो आपको जितना हो सके उतना आसान भाषा में बताने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, ये हमने वहाँ पे टेप फंसाया है। चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कितना इंच का दिया गया है। ये देखिए, आप देखेंगे जहाँ से स्टार्ट हुआ है वहाँ से आप कैलकुलेट कीजिए, 46 इंची दिया गया है, 3 फीट 10 इंची यानी कि 46 इंच का जो है वो Bent Up Bar slab में प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। और ये कितना होगा, ये कितना देना चाहिए। मान लीजिए कि हमारा एक दस फीट का slab है, ठीक है, दस फीट का है, कॉलम से कॉलम की दूरी दस फीट आ रहा है, तो हम लोग को क्या करना है कि एल बाई फोर उसका फॉर्मूला होता है, जितना टोटल लेंथ है दोस्तों उसको चार भाग में डिवाइड कीजिए, ठीक है, जितना आएगा उतना ही दोस्तों Bent Up Bar आपको slab यानी कि छत में प्रोवाइड करवानी है, ठीक है। आप समझ गए होंगे। जैसे कि हमारा छत का, अ, बीम से बीम की दूरी बारह फीट है, दस फीट में आप कंफ्यूज कर जाओगे, बारह फीट है अगर, तो उसको बारह को चार से डिवाइड कीजिए, कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो तीन फीट आपको जो है वो Bent Up Bar slab में देना ही देना है। उम्मीद करता हूं आप जानकारी मिल लिए हैं और आप इसका उपयोग करेंगे। धन्यवाद।